हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Manju Ashok Vatika में। तो आज हम बात करेंगे अजवाइन के पौधे के बारे में। इसको हम आसानी से घर पर कैसे ग्रो कर सकते हैं कटिंग के द्वारा, और इसकी हमें क्या केयर करनी चाहिए, इन सब बातों पर आज हम बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हम अजवाइन का पौधा लगाने के लिए मिट्टी कैसे तैयार करें। हमें अग-, अगर अजवाइन का पौधा लगाना है, जिस भी पॉट में लगाना है, तो हमें इसकी मिट्टी ऐसी बनानी चाहिए जिसमें कि पानी बिल्कुल भी रुके नहीं। अगर पानी रुकेगा तो इसकी जो जड़ें हैं वो सड़ने लग जाएंगी, गलने लग जाएंगी और पौधा अच्छी तरह से सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो मिट्टी पर हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए, इसकी मिट्टी बिल्कुल अच्छे अनुपात में बनानी चाहिए। तो उसके लिए हमें एक भाग मिट्टी का लेना चाहिए, एक भाग रेत का, और हम आधा भाग कंपोस्ट का, वर्मी कंपोस्ट का या कोई भी खाद का ले सकते हैं, और उसमें थोड़ी कोकोपीट भी मिला सकते हैं। अगर कोकोपीट या कोई वर्मी कंपोस्ट ना हो तो किसी भी प्रकार की खाद ऐसी बनाएं जिससे कि जो ये पोट की मिट्टी है हल्की रहे और बिल्कुल ऐसी ना हो, सख्त मिट्टी ना हो, भारी ना हो, जिससे कि मतलब उसमें पानी रुके। तो इस तरह आप ये सही अनुपात में बराबर बराबर मात्रा में कंपोस्ट, या तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, आधी मात्रा में कंपोस्ट ले लें, कोई भी वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद या कोई भी, या आधी मिट्टी ले लें, इस तरह भी आप तैयार कर सकते हैं। बस इसमें विशेष पानी का ही ध्यान रखना होता है कि पानी इसकी जड़ों में बिल्कुल भी रुके नहीं। तो इसकी कटिंग लगाने के लिए इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी लग जाती है, जो हम आपको आगे दिखाएंगे किस तरह से आप लगा सकते हैं। तो अगर आप इसमें पानी का ध्यान रखेंगे तो इसकी जड़ें बिल्कुल नहीं सड़ेंगी पौधे की और अच्छी तरह से सर्वाइव करता रहेगा। और इसे आप छायादार स्थान में भी रख सकते हैं, धूप में भी, ये दोनों ही जगह अच्छी तरह से हो जाता है। इसकी ये वैसे सकुलेंट प्रजाति का ही पौधा है। इसकी पत्तियां जो है काफ़ी थिक होती है, मोटी होती है। इसमें पहले ऑलरेडी पत्तियों में काफ़ी मात्रा में पानी होता है, तो इसलिए इसमें ज़्यादा पानी देने की भी आवश्यकता नहीं होती। केवल आप स्प्रे के द्वारा या हल्की ही वाटरिंग करें इस पौधे पर। और ये नहीं है रेगुलर वाटरिंग करना भी कोई ज़रूरी नहीं होता, ये वैसे ही अच्छी तरह से सर्वाइव करता रहता है। तो इस तरह से आप इसका ध्यान रखें। और आप इसे अगर चाहें तो आप इसको हैंगिंग के तौर पे भी, मतलब अपनी खूबसूरत हैंगिंग भी इससे बना सकते हैं और आपके घर की शोभा भी ये बढ़ाएगा। इसकी जो पत्तियां होती हैं, इसकी खुशबू बिल्कुल अजवाइन के पत्ते की तरह होती है। अगर आप इसकी पत्ती को तोड़कर उबाल कर पिएंगे तो ये आपके पेट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है और आपकी ये गैस आदि समस्याओं में भी फ़ायदा करती है। तो देखिए, आप इसकी छोटी से छोटी कटिंग को भी लगा सकते हैं, वॉल हैंगिंग में भी या किसी भी कंटेनर में, छोटे से छोटे पॉट में भी लगाएंगे तो अच्छी तरह से ग्रो करेंगी। केवल आप इसमें अगर केवल पानी का ध्यान रखेंगे तो, अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग करेंगे तो इसकी जड़ें गल जाएंगी। तो देखिए, सबसे पहले इसकी आप ये पानी की उसका ध्यान रखते रहें और इसकी केयर करते रहें, बहुत अच्छी तरह से सर्वाइव करेगा।